नमस्कार दोस्तों, आरती को कितनी बार घुमाना चाहिए? आरती आरंभ करने से पूर्व तीन बार शंखनाद करें। अर्थ समझकर आरती गाएं। ताली एवं वाद्य धीमे बजाएं। देवता की पूर्ण गोलाकार आरती करें। आरती हो जाने पर हथेलियों को दीप पर रख तदुपरांत दाईं हथेली को सिर पर आगे से पीछे गर्दन तक फेरें। अंत में देवता की परिक्रमा करें। यदि सुविधाजनक ना हो तो एक ही स्थान पर खड़े खड़े तीन बार परिक्रमा करें। सबसे पहले भगवान के चरणों की ओर चार बार, नाभि की ओर और दो बार मुख की ओर, एक बार फिर भगवान के समस्त श्री अंगों में यानी सिर से चरणों तक सात बार आरती घुमाएं। इस तरह से आरती करने में चौदह भवनों जो भगवान में समाये हैं उन तक आपका प्रणाम पहुंचता है। ध्यान रखें कि आरती हमेशा भगवान के श्री चरणों से ही शुरू करनी चाहिए। धन्यवाद दोस्तों।